हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं एकलव्य स्नातक और इस वाले वीडियो हम देखने वाले हैं BPSC 132 unit number हमारा 5 है और इसमें हम देखेंगे मौलिक अधिकार। यहाँ पर आप देख सकते हो आपके यहाँ पर जो है चार चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं और इस वाले वीडियो में अपना जो यूनिट नंबर 5 है वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो, कुछ पूछना है आपको तो पूछ सकते हो। परिचय के ऊपर चर्चा करते हैं। यहाँ पर देखिए मौलिक अधिकार। दोस्तों मौलिक अधिकार आपको पता है, मौलिक अधिकार के ऊपर में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। तो मौलिक अधिकार क्या होता है, किसी भी व्यक्ति के जीवन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कोई भी व्यक्ति अगर अपना जीवन व्यापन कर रहा है, अपना जो ज़िंदगी जी रहा है, तो उसके लिए बुनियादी जो चीज़ है वो मानी जाती है मौलिक अधिकार को। ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पर भारतीय संविधान में, तो मौलिक अधिकार अमेरिका के संविधान से जो है वो लिया गया है। मौलिक अधिकार किसी भी व्यक्ति के मानसिक, भौतिक, नैतिक विकास के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरी होता है। ठीक है, तो इस वाले यूनिट में मौलिक अधिकार के अंदर ही डीप जो है चर्चा करेंगे सभी बातों के ऊपर में। ठीक है, तो जैसे हमने यहाँ पर परिचय देखा, ऐसे इस प्रकार से हम यहाँ पर जो बहुत सारे जो टॉपिक हैं, जैसे कि कुछ मंडल है, भारतीय राष्ट्रीय मंडल विधेयक उसके बारे में, फिर नेहरू रिपोर्ट उसके बारे में, ठीक है, फिर सरप्रू रिपोर्ट उसके बारे में जो हम यहाँ पर बात करेंगे। ठीक है, तो आगे देखते हैं यहाँ पर ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य के बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं थोड़ा सा। भारत में मौलिक अधिकारों के विचारों का उद्भव। अगर हम बात करें यहाँ पर, तो भारत में जो मौलिक अधिकारों के विचारों का जो उद्भव था वो 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के साथ ही शुरू हो गया था। ठीक है, मतलब ये जो बात है कि मौलिक अधिकार होना चाहिए, उसके जो ऊपर जो विचार किया गया, ये क्या है, 1885 में ही शुरू हो गया था। कब? जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी उसी समय। ठीक है, भारतीय नागरिक भी, जो भारत के नागरिक थे, तो भारतीय नागरिक भी ब्रिटिश नागरिक की तरह समान अधिकार चाहते थे। जैसे भारतीय नागरिक जो है उन्होंने ब्रिटिश लोगों को देखा, उनको देखा कि उनको किस प्रकार से जो अधिकार है वो मिले हुए हैं, तो यहाँ पर ब्रिटिश नागरिकों की तरह ही भारतीय नागरिक को भी समान अधिकार चाहिए था। ठीक है, मौलिक अधिकारों के लिए 1928 तथा 1945 ने भी नेहरू रिपोर्ट और सरप्रू रिपोर्ट बनाई। ठीक है, मतलब ये दोनों जो है इसमें भी जो बहुत सारी जो बातें हैं वो की गई थी इसके बारे में। ठीक है, इन दोनों रिपोर्टें के ऊपर में प्लस में बहुत सारी समितियां थी, उनके भी यहाँ पर जो गठन है वो सब किया गया। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हुई। यहाँ पर हम बात करते हैं 1925 का भारतीय राष्ट्रीय मंडल विधेयक। इसके अंतर्गत देखते हैं कौन कौन सी बातें थी और किस किस मुद्दे को यहाँ पर उठाया गया था। तो राष्ट्रमंडल विधेयक में भारतीय भारतीयों के लिए 7 मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी। ठीक है, इन सभी चीज़ों की यहाँ पर जो है मांग की गई थी। उसमें से पहला देखते हैं यहाँ पर जो पहला है वह है व्यक्तिगत स्वतंत्रता की आज़ादी, ठीक है। दूसरा है वो है बात करने की आज़ादी, ठीक है। तीसरा है वो है एकत्रित होने की आज़ादी, कहीं पर भी जमा हो जाना, समूह बनाना, ठीक है, ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट उनकी मांग थी कानून के सामने समानता। वो चाहते थे कि कानून के सम, आ, सामने सभी समान हो, अमीर भी आ, अमीर और गरीब में कोई भेदभाव ना किया जाए, ठीक है। तो ये होता ही आपको पता ही है। मार्ग का समान रूप से इस्तेमाल करना है, ठीक है, रास्ते का सही आ, सही तरीके से इस्तेमाल करना। जो प्राथमिक शिक्षा होती है उसे निःशुल्क रखा जाए, यानी कि फ्री रखा जाए शिक्षा को, ठीक है, प्राथमिक शिक्षा को। न्याय और व्यवसाय, यानी कि यहाँ पर जो है न्याय और व्यवसाय करने के लिए समान अधिकार होना चाहिए, ठीक है। न्याय करना हो या व्यवसाय करना हो, काम करना हो, तो उसके लिए भी यहाँ पर समान अधिकार जो है वो होने चाहिए। मतलब इस तरीके का जो ढांचा है वो पहले यहाँ पर प्रस्तुत किया गया था राष्ट्रमंडल विधेयक में, ठीक है। तो इन सभी मौलिक अधिकारों की मांग जो है यहाँ पर की गई थी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं 1928 की नेहरू रिपोर्ट, इसके अंतर्गत कौन सी बात कही गई थी इसे समझिए। देखिए जो नेहरू रिपोर्ट था उसके अंदर में मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अल्पसंख्यकों को, जो कि संख्या में कम होते हैं, ठीक है, तो उनके अधिकारों की रक्षा की बात की गई थी। क्योंकि पहले ये जो था एक बड़ा मुद्दा हुआ करता था। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे देखिए यहाँ पर कोई राज्य है, ठीक है, इस राज्य में यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक ऐसा आ, ऐसे धर्म के लोग रह रहे हैं जो कि कम है, और यहाँ पर क्या है ज़्यादा है, एक दूसरे धर्म के लोग जो है ज़्यादा है। तो यहाँ पर ये जो है ये अल्पसंख्यक हो गए, संख्या में कम हो गए, और ये सारे बहुसंख्यक हो गए। तो हो सकता है कि ये अपनी जो चीज़ें हैं इन पर थोपे, ठीक है, मतलब इन पे दबाव बनाए। इसलिए यहाँ पर इस चीज़ की जो स्वतंत्रता है, मतलब कि इस चीज़ यहाँ से अधिकारों की जो रक्षा है आ, वो जो है यहाँ पर करा गया, ठीक है। और 1931 के कराची सत्र में भी कांग्रेस पार्टी द्वारा मजदूर वर्ग के हितों की रक्षा करने की बात कही गई। अगर हम बात करें यहाँ पे 1931 की, तो इसमें भी जो कांग्रेस आ, की जो पार्टियाँ थी उन्होंने मजदूर वर्ग, ठीक है, जो वर्कर होते हैं, मजदूर होते हैं, उनके भलाई की यहाँ पर जो बात है और उनकी रक्षा की बात यहाँ पर जो उठाई गई थी, ठीक है। अगर यहाँ पर हम बात करें, साथ ही जो राजनीतिक आर्थिक स्वतंत्रता प्राप्त करने से संबंधित भी कानूनों की मांग जो है यहाँ पर की गई थी, ठीक है। ये आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर देखते हैं अब 1945 सरप्रू रिपोर्ट, इसके अंतर्गत देखते हैं कौन सा कौन सारी जो चीज़ें हैं वो थी, ठीक है, कौन कौन सी चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे वो देखते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे वकील तेज बहादुर, ठीक है, तो वकील तेज बहादुर सरप्रू जी की अध्यक्षता में सरप्रू समिति का गठन हुआ था, ठीक है। अब ये सरप्रू समिति का गठन हुआ था तो इसमें किस किस चीज़ों के ऊपर जो है बात की गई थी, कौन कौन से मुद्दे को इसमें उजागर किया गया था वो देखते हैं। इस समिति का प्रमुख कार्य था भविष्य के लिए संविधान बनाने की प्रक्रिया को तेजी प्रदान करना, ठीक है, यानी कि जो संविधान बन रहा था भविष्य के लिए, उस संविधान को बनाने की गति को तेज करना इस समिति का काम था, प्रमुख काम था, ठीक है। सरप्रू समिति के संदर्भ में दो सुझाव दिए गए थे, ठीक है, इसके अंतर्गत दो सुझाव दिए गए थे। पहला सुझाव है यहाँ पर, न्यायोचित एवं गैर न्यायोचित अधिकारों के बीच अंतर को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। ये दोनों आपको यहाँ पर बताने हैं कमेंट में, बहुत आसान है, ठीक है। न्यायोचित और गैर न्यायोचित, इन दोनों के बारे में आपको बताना है कि ये क्या होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पहला तो इसके दोनों के बीच के अंतर को स्पष्ट करना था, और दूसरा था जो अल्पसंख्यक है उनके अधिकारों की रक्षा करना था। अल्पसंख्यक मैंने आपको बता दिया, जो कि संख्या में कम होते हैं, उनके जो अधिकार है उनकी रक्षा करना। इन सभी के ऊपर जो है सुझाव दिया गया था किसके अंदर, यहाँ पर सरप्रू के अंदर, ठीक है। तो यही सारी बात है सरप्रू रिपोर्ट के अंदर। अब यहाँ पर हम बात करते हैं मौलिक अधिकारों पर उपसमिति, ठीक है। जो मौलिक अधिकारों पर उपसमिति जो है जो थी, उनका क्या सुझाव था, उनका क्या कार्य था, वो सारी चीज़ें देखते हैं। इस समिति का कार्य था मौलिक अधिकार, अल्पसंख्यक तथा जनजातियों के अधिकारों पर अपना सुझाव देना, ठीक है। यानी इन सब चीज़ों के ऊपर में ये अपनी स्टडी करते थे, कार्य करते थे। आ, इनका टॉपिक था मौलिक अधिकार, अल्पसंख्यक और आ, जो जनजातीय लोग हुआ करते थे उनके ऊपर में, ठीक है। इस आ, समिति के जो अध्यक्ष थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, जिनको हम सभी जो है जानते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं अगला, मौलिक अधिकारों की प्रमुख विशेषताएं। इसके ऊपर चर्चा करते हैं कि मौलिक अधिकारों की जो प्रमुख विशेषताएं हैं वो कौन-कौन सी हैं। देखिए, सभी नागरिक कानून के समक्ष समान हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि जो नागरिक है वो सभी कानून के समक्ष समान माने जाते हैं, ठीक है। चाहे वो गरीब व्यक्ति हो, अमीर व्यक्ति हो, कानून के समक्ष वो सभी समान होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर है सभी नागरिकों को अपने धर्म को मानने की स्वतंत्रता है। अब आपको पता है सभी नागरिकों के जो धर्म होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, ठीक है, अलग-अलग धर्म से वो आते हैं, तो सब अपना जो धर्म है वो मान सकते हैं, वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, इसकी स्वतंत्रता, ठीक है। प्लस में क्या है, नागरिकों को संगठन बनाने की स्वतंत्रता। जो नागरिक है वो अपना समूह बना सकते हैं, संगठन बना सकते हैं, कोई काम कर सकते हैं, लेकिन ध्यान इस बात का रखना होता है कि उस चीज़ से किसी और को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। मौलिक अधिकार अल्पसंख्यकों की सुरक्षा को सुनिश्चित करता है। ये बात भी मैं आपको बता चुका हूँ कि जो अल्पसंख्यक लोग हैं, ठीक है, उन उनके यहाँ पर जो है अधिकार है, उन लोग को यहाँ पर जो सुरक्षा प्रदान की जाती है। संविधान के तीन अनुच्छेद जो व्यक्तियों को सुरक्षा के लिए है। अब यहाँ पर संविधान के जो तीन अनुच्छेद है वो व्यक्तियों को आ, व्यक्तियों को सुरक्षा देने के लिए ही उसको बनाया गया है, ठीक है। यहाँ पर समझिए, अनुच्छेद सत्रह की बात करते हैं, पहले तीन की बात करना है हमें, तो उसमें से हम पहले की बात करते हैं अनुच्छेद सत्रह की, ठीक है। अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत अस्पष्टता तथा छुआछूत, ठीक है, अस्पष्टता यहाँ पर जो अस्पृश्यता आएगा, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक है, तो अस्पृश्यता तथा छुआछूत को समाप्त करने का प्रावधान था, ठीक है। यानी कि कुछ ऐसे जाति के लोग, आ, ऐसे जाति के लोग जिनको क्या है कि मतलब उनको छूना जो है गलत समझा जाता है, उनको ऐसा लगता है कि अगर उनको छू दिया तो जो दूसरा धर्म होता है उसको आ, स्नान करना पड़ेगा, ठीक है। कुछ इस प्रकार की प्रथा जो है मानी जाती थी पहले, अभी भी शायद गांव के छोटे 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 गांव में जो है ये सभी चीज़ें मानी जाती होगी। तो इस चीज़ को समाप्त करने के लिए अनुच्छेद सत्रह को बनाया गया था, ठीक है, कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है और ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारी चीज़ें को गलत माना जाता है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, सेकंड कौन सा है, सेकंड है अनुच्छेद पंद्रह। तो इसके अंतर्गत क्या है, किसी भी नागरिक को, ठीक है, कोई भी नागरिक हो तो उसके जाति से रिलेटेड, धर्म से रिलेटेड, नस्ल से रिलेटेड, लिंग, ठीक है, उससे रिलेटेड, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, जन्म स्थान चाहे उसका कोई बड़े शहर से हो छोटे गांव से हो, और उसके आधार पर सार्वजनिक स्थानों पर जाने से नहीं रोका जाएगा। सार्वजनिक स्थान आप समझ रहे हो जहाँ पर जो है सब जा सकते हैं, ठीक है, सबकी जगह होती है वो, वहाँ पर जाने से नहीं रोका जाएगा। यहाँ पर है अनुच्छेद तेईस, जो कि हमारा हमारा है तीसरा वाला पॉइंट यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। तो तीसरे वाले पॉइंट में क्या है, अनुच्छेद तेईस में बाल शोषण तथा बंधुआ मजदूरी को गैरकानूनी बताया गया है, ठीक है। अब इसमें जो बाल शोषण है, आ, जो कि अठारह साल से आ, कम उम्र के बच्चों के साथ जो है शोषण होता है तो उसे बाल शोषण कहते हैं, ठीक है। तो उसके अंतर्गत क्या है, अनुच्छेद तेईस में बताया गया है कि बंधुआ मजदूरी, बाल शोषण। बंधुआ मजदूरी आपको पता है क्या होता है, बंधुआ मजदूरी होता है कि होता क्या है कि आ, पहले के समय में होता था कि जैसे मान के चलिए कोई कर्ज लेने वाला बंदा है, उसने कर्ज लिया है किसी अमीर बंदे से, और तो वो क्या करेगा, अमीर बंदे के यहाँ उसको काम करना होता था, ठीक है। और ये इतनी गलत चीज़ थी कि ऐसा भी हो सकता था कि गरीब आदमी ने बहुत ज़्यादा कर्ज ले लिया तो जो बंधुआ मजदूरी है वो अगली पीढ़ी तक ट्रांसफ़र हो जाए। मान के चलिए कि उसके पिता ने कर्ज लिया था और उसके बाद जो कर्ज को चुकाने के लिए उसका बेटा भी उसके यहाँ मजदूरी करे, तो इसको बंधुआ मजदूरी कहते थे। ये सभी चीज़ों को गैरकानूनी बताया गया। यहाँ पर समझते हैं, अगर मौलिक अधिकारों का हनन होता है, ठीक है, अगर किसी भी तरीके से मौलिक अधिकारों का हनन होता है या व्यक्ति को ऐसा लगता है कि जो मौलिक अधिकार हमें मिले हुए हैं वो यहाँ पर काम नहीं कर रहे, तो नागरिक क्या कर सकता है, न्यायालय में, और सर्वोच्च न्यायालय हो या कोई सा भी न्यायालय हो, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय में भी और जो दूसरे जो न्यायालय होते हैं उसके अंदर भी वो अपील जो है वो कर सकता है, कोई दिक्कत वाली यहाँ पर बात जो है वो नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं हमारा टॉपिक है छह प्रमुख मौलिक अधिकार। जो हमें मौलिक अधिकार दिए हैं वो सात दिए हैं, आपको पता है, उसमें से जो एक को ख़त्म कर दिया है तो उन अब बचे छः, तो उसमें से देखते हैं यहाँ पर इसके ऊपर डीप जो है बात करते हैं क्या सभी बातें हैं। यहाँ पर देखिए, तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, जो टॉपिक है हमारा वो है छह प्रमुख मौलिक अधिकार, ठीक है। तो इसमें क्या है कि हमें यहाँ पर देखना है कि जैसे कि आपको पता है कि हमें सात मौलिक अधिकार जो है वो दिए गए थे, ठीक है। लेकिन क्या है, 1978 में चौवालीसवें संशोधन, संविधान संविधान के अंदर संशोधन हुआ था चौवालीसवां, तो उसके द्वारा अनुच्छेद इकतीस में वर्णित संपत्ति के अधिकार को ख़त्म कर दिया था, ठीक है। तो इसके बाद हमारे बच जाते हैं छः। अब उस छः में से हम दो के ऊपर जो है डीपली यहाँ पर डिस्कस करते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। तो उसके अंदर हम समानता का अधिकार और स्वतंत्रता के अधिकार को जो है डीप में यहाँ पर समझते हैं कि इसके अंदर भी कुछ भाग है, उसके बारे में समझते हैं, ठीक है। तो समानता का अधिकार, तो समानता के अधिकार, इस अधिकार को पांच भागों में बांटा गया है, ठीक है, जिसमें से पहला है सामाजिक समानता, यानी कि समाज, आप समझ पा रहे हो सामाजिक समानता का मतलब। और उसके बाद है अवसर की समानता, यानी कि अगर मान के चलिए किसी यहाँ पर कोई अवसर है, जैसे कोई कंपनी में काम कर रहा है बंदा और किसी चीज़ का उसको अवसर मिला है, तो उसमें भी समानता होनी चाहिए। अस्पृश्यता का अंत, मैंने आपको बताया अस्पृश्यता, छुआछूत, ठीक है, तो इस चीज़ का अंत करना। पदवियों का अंत, ठीक है, जो पदवी होती है किसी की, उच्च पदवी होती है, ठीक है, तो उसका फ़ायदा नहीं उठाना, उस सभी चीज़ों का यहाँ पर पदवियों का अंत। प्लस में क्या है, विधि के समक्ष समानता, ठीक है, तो विधि के समक्ष समानता ये आपको बताना है कमेंट में, ठीक है। आ, मैं आपको चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ ये, ठीक है। तो विधि के समक्ष समानता का मतलब होता है कि कानून के समक्ष समानता, ठीक है, जैसे कि कोई गरीब व्यक्ति है और कोई अमीर व्यक्ति है, तो दोनों क्या है, कानून के समक्ष समान है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है, स्वतंत्रता के अधिकार को थोड़ा पढ़ते हैं कि इसके अंदर क्या है, क्या इसके अंदर भी जो है यहाँ पर और भी पार्ट्स हैं, तो उसके बारे में देखते हैं क्या सारी चीज़ें हैं। अनुच्छेद 19 में व्यक्ति को छह प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है, तो इसमें अपन बात करेंगे छह प्रकार की स्वतंत्रता के ऊपर, ठीक है। भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ठीक है, कोई भी बंदा कहीं पर भी क्या है भाषण दे सकता है, उसके लिए स्वतंत्र है। शांतिपूर्ण सभा की स्वतंत्रता, कोई बंदा है कहीं पर भी शांतिपूर्ण तरीके से अपना सभा कर सकता है, समूह बना सकता है, उस पर उस चीज़ की स्वतंत्रता उसे दी गई है, ठीक है। देश के किसी भी भाग में घूम सकता है, वो घूमने की उसको जो है आज़ादी मिली हुई है। प्लस में क्या है, भारतीय नागरिक भारत के अंदर में, भारतीय जो नागरिक है भारत के अंदर में किसी भी क्षेत्र में रह सकता है, वो उसकी मर्जी है, उसके लिए उसको पूरा स्वतंत्रता मिली हुई है। उसको कोई भी व्यवसाय करना हो या कोई भी नौकरी करनी हो तो उसके लिए जो भारतीय व्यक्ति है यहाँ पर उसको हर एक प्रकार की जो स्वतंत्रता है वो मिली हुई है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं मूलभूत आधार सिद्धांत। तो अभी तक दोस्तों हमने जो पढ़ा है उसमें आपने एक चीज़ पढ़ा होगा, आ, कल के उसमें था ये, इससे जो पहला वाला यूनिट था उसके अंदर था कि हमने ये पढ़ा है कि जो संविधान है उसके अंदर संशोधन किया जाता है समय के अनुसार, परिस्थिति के अनुसार। अब समय बदलता जा रहा है तो उसमें क्या हो सकता है, कोई संशोधन करने की आवश्यकता पड़ जाती है या कोई परिस्थिति ऐसी उत्पन्न होती है जिसमें जो संविधान में संशोधन करना पड़ जाता है। लेकिन यहाँ पर बात यह है कि आपने पढ़ा होगा, मैंने आपको बताया था कि मूलभूत मूलभूत चीज़ों में नहीं होता है यहाँ पर संशोधन। तो अब यहीं पर पढ़ते हैं कि वो मूलभूत क्या है, ठीक है, वो जो बेसिक चीज़ें हैं, मतलब कि वो जो नींव है वो कौन सी है जिसमें संशोधन नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं, जैसा कि अभी तक हमने पढ़ा कि समय के अनुसार और परिस्थिति के अनुसार संविधान में संशोधन जो है वो होता रहता है, ठीक है, लेकिन मूलभूत ढांचे में परिवर्तन नहीं होता, ठीक है। तो अब वो कौन से मूलभूत ढांचे हैं जिसमें परिवर्तन नहीं होता उसे देखिए।
इस संदर्भ में मूल अधिकार, न्यायिक समीक्षा, धर्मनिरपेक्षता और संसदीय लोकतंत्र, ठीक है, ये सभी आते हैं। अब सर्वोच्च न्यायालय ने बोला है, सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय लिया है कि संविधान के मूल सिद्धांत में परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है, तो ये आपको पता चल गया होगा। अब हम यहाँ पर बात करते हैं मौलिक अधिकारों पर उचित प्रतिबंध, ठीक है। अब जैसे कि हमने अभी सारी चीज़ों में बात कर लिया कि हमें कौन-कौन से मौलिक अधिकार जो है वो प्राप्त हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ की हमने यहाँ पर बातचीत कर ली। अब हम ये देखेंगे क्या उन मौलिक अधिकारों पर कभी प्रतिबंध लगता है, यानी जैसे मान के चलिए कि आपको जो है एक मौलिक अधिकार मिला हुआ है, आ, कौन सा आ, मौलिक अधिकार मिला हुआ है कि हम स्वतंत्र हैं, ठीक है, स्वतंत्रता का अधिकार, तो क्या उसको कभी जो है यहाँ पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है? तो हाँ, उनको प्रतिबंध यहाँ पर जो है लगाया जा सकता है, यानी कि मौलिक अधिकारों पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है। कैसे? तो कर्फ्यू लगाकर, आपने सुना होगा कर्फ्यू लग गया, तो अब कर्फ्यू लग गया तो यहाँ पर क्या है कि जो अधिकार था हमारा स्वतंत्रता का अधिकार, वो तो ख़त्म हो गया, उस पर तो क्या है प्रतिबंध लग गया। तो ऐसे ही होता है, मतलब कि जब ज़रूरत पड़ती है तो जो सरकार है उस पर प्रतिबंध जो है वो लगा सकती है, ठीक है। जैसे मान के चलिए कि कोई देश के लिए कोई खतरे की स्थिति पैदा हो गई, देश की सुरक्षा करनी है, एकता और अखंडता संप्रभुता को बनाए रखना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, उस उसके लिए यहाँ पर क्या है, अगर ज़रूरत पड़ती है सरकार को तो मौलिक अधिकारों पर वो प्रतिबंध जो है वो लगा सकते हैं। यहाँ पर जो है किसी प्रकार की कोई दिक्कत जो है वो नहीं होती, ठीक है। यहाँ समझिए, भारतीय संविधान में सभी नागरिकों को मौलिक अधिकार जो है वो प्राप्त है, ठीक है, और मौलिक अधिकार के रूप में सुरक्षा प्रदान जो है वो की गई है। लेकिन हालांकि मौलिक अधिकारों पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है, मैंने आपको बताया कि मौलिक अधिकारों पर भी जरूरत पड़ने पर प्रतिबंध जो है वो लगाया जा सकता है। उदाहरण के लिए बात कर लेते हैं। उदाहरण के लिए क्या है कि देश की सुरक्षा को बनाए रखने के लिए, एकता को, संप्रभुता को बनाए रखने के लिए और रखने के लिए स्वतंत्रता के अधिकार पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है। यानी कि ये बताया जाता है मौलिक अधिकार के अंदर में कि आप स्वतंत्र हो हर एक चीज़ का, हर एक काम करने के लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है, कर्फ्यू लगा दिया जाता है, तो कर्फ्यू का मतलब आप कुछ नहीं कर सकते वहाँ पर, ठीक है। तो इसी प्रकार से जब ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पर क्या है, ये सब चीज़ें होती है। जिस प्रकार से सभी नागरिक समान है। अब यहाँ पर क्या है कि आपने देखा मौलिक अधिकार के अंदर में बताया गया कि सभी जो नागरिक है समान है, लेकिन समाज में जो वंचित वर्ग है, जैसे कि महिलाएं हो गई, बच्चे हो गए, या अनुसूचित जातियाँ हो गई, अनुसूचित जनजातियाँ हो गई, तो इनकी सुरक्षा के लिए भी, संरक्षण के लिए भी कल्याणकारी जो नीतियाँ हैं वो वो बनाई है, बनाई गई है, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो है जो है आप समझ सकते हो, यहाँ पर भी थोड़ी जो है आ, इस चीज़ को जो यहाँ पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो मतलब सरकार अपने हिसाब से जो चीज़ों को है वो बदल सकती है। अगर ये बताया कि समानता का अधिकार है, सब समान है, तो कुछ वर्ग जो उनको ज़रूरत पड़ लगता है कि हाँ इस वर्ग को क्या है यहाँ पर संरक्षण देना चाहिए, सुरक्षा देनी चाहिए, तो वहाँ पर वो नीतियों को थोड़ा-थोड़ा चेंज करते हैं और वो अपने हिसाब से यहाँ पर जो है सही निर्णय जो है वो लेते हैं, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी। मौलिक अधिकारों की सारी जो चीज़ें हैं उसके ऊपर हमने बात कर ली। हमने मौलिक अधिकारों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है इसके ऊपर बात कर ली। मूलभूत आधार सिद्धांत के बारे में बात कर ली कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जिस जो चेंज नहीं होती, ठीक है। जैसे आ, जो बेसिक चीज़ें हैं वो चेंज नहीं होती हैं, ठीक है, तो वो है। अब यहाँ पर बातें करते हैं जैसे कि स्वतंत्रता के अधिकार के बारे में हमने बात कर लिया और, और बाकी सभी जो चीज़ें हैं उन सभी के बारे में हमने यहाँ पर जो है बात कर लिया। मौलिक अधिकारों की प्रमुख विशेषता, इन सभी चीज़ों के ऊपर जो हमने बात कर ली है। तो यही सारी चीज़ें थी, ठीक है। तो आपका जो टॉपिक है यहाँ पर आ, उसके साथ साथ आपका जो यूनिट है वो भी ख़त्म हो चुका है। टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कुछ पूछना हो तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। और यही बात, बात थी सारी। वीडियो आपकी जो है यहाँ पर हो चुकी है कंप्लीट। वीडियो पसंद आ गया तो आप लाइक कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। साथ में आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर सकते हो, जिससे नई वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहेगी। तो धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट यूनिट में।